जय हिंद, मैं दीपक शर्मा आपके एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने channel Haryana update daily news में। और वक्त हो चला है rewari की सुबह की बड़ी खबरों का। तो आपको बता दें कि कोरोना की तीसरी लहर लगातार बढ़ती जा रही है। दो सौ चौहत्तर एक्टिव केस हो चुके हैं, लेकिन खुशी की बात यह है कि किसी की भी हालत चिंताजनक नहीं है। इनमें से केवल दस लोगों को ही अस्पताल में भर्ती किया गया है, जबकि सभी बाकी घर पर ही है और होम आइसोलेट करके उन्हें घर पर ही इलाज किया जा रहा है। लेकिन कोरोना की जो दूसरी लहर थी उसमें बड़ा भयानक रूप लिया था। इस टाइम उन मतलब उनतालीस लोग अस्पताल में भर्ती हो चुके थे और एक की मौत हो चुकी थी। लेकिन तीसरी लहर में ऐसा नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसको हल्के में लेंगे या फिर लापरवाही दिखाएंगे, क्योंकि ये वायरस भी खतरनाक बन सकता है अगर आपकी लापरवाही की तो। इसलिए मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूर अपनाएं। इसके साथ ही अपने rewari हॉस्पिटल में क्या है कि सात सौ बहत्तर ऑक्सीजन बेड उपलब्ध हो गए हैं और वेंटिलेटर छियानवे भी हो चुके हैं, जो कि दूसरी लहर में बहुत ही कम थे, इसलिए लोगों की मौत ज़्यादा हो रही थी। आगे खबर की बात करें तो आपको बता दें कि गैस एजेंसी संचालक से साढ़े छियालीस लाख रुपए की धोखाधड़ी करने का आरोपी गिरफ्तार किया गया है। कसौला थाना पुलिस ने बावल आईएमटी स्थित एक कंपनी के मालिक को गैस एजेंसी संचालक के साथ साढ़े छियालीस लाख रुपए की धोखाधड़ी के मामले में गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपी की पहचान गुड़गांव निवासी के रूप में ही हुई है। आरोपी को पुलिस ने एक दिन के रिमांड पर भी लिया है। आपको बता दें कि जो गैस एजेंसी संचालक है उन्होंने उस कंपनी में सिलेंडर सप्लाई करता था, लेकिन जब वह पेमेंट मांगने गया तो पेमेंट नहीं दी। उसके बाद उन्होंने साढ़े छियालीस लाख रुपए का चेक काट कर कहा कि आप ये इकतीस दिसंबर को बैंक में लगाना एसबीआई में। तो जब उसने उसके कहे अनुसार उन्होंने इकतीस दिसंबर को बैंक में चेक लगाया तो बैंक वालों ने बताया कि ये खाता नंबर तो इकतीस दिसंबर से पहले ही बंद हो चुका है, इसलिए उन्होंने पुलिस को रिपोर्ट दी है। पुलिस ने रिपोर्ट लेकर जांच कर दी थी और उसके बाद आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। आगे की खबर की बात कर ले तो आपको बता दें कि IGU update है। IGU में जिन बच्चों की UMC बन गई थी अब उनको अट्ठारह जनवरी तक जमा करानी होगी फीस। जो नकल या पर्ची के साथ पकड़े गए थे उनकी UMC बन गई थी, अब उनको क्या है कि पाँच सौ रुपये की पर्ची कटवानी होगी, यानी कि फ़ीस देनी होगी और ये अट्ठारह जनवरी तक जमा करानी होगी। इसके लिए आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीके से करवा सकते हैं और इसको आप करवाने के बाद ईमेल पर भेजना है। आपको ईमेल हम नीचे दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें जाकर आप जमा करवा सकते हैं। आगे आगे खबर की बात करें तो आपको बताते हैं कि Delhi Jaipur राजमार्ग पर गोवंश से भरा ट्रक पकड़ा, उनतीस गायों को मुक्त कराया, जबकि एक गाय की मौत भी हो गई है। Delhi Jaipur राजमार्ग पर sahabi pull के निकट dharuheda पुलिस ने बजरंग दल के सहयोग से एक गोवंश से भरा कंटेनर ट्रक पकड़ा है। गो तस्करों ने गाय के मुंह और पैर बांधकर एक दूसरे के ऊपर डाला हुआ था। पुलिस ने ट्रक से उनतीस गायों को मुक्त कराया है, जबकि एक गाय की मौत हो गई है। पुलिस ने मामले के एक आरोपी को मौके पर ही पकड़ लिया है, जो कि यूपी के जिला संभल के गांव हिंदपुरा खेड़ा निवासी है और आगे की जांच शुरू कर दी है।